हाय, हे, हेलो, कैसे हो? हाँ वहां पर जो बैठे हो आप ही, आप सारे कैसे हो, क्या कर रहे हो? हाँ अरे यार फिर से मेरा हाथ दिख गया। ये हमेशा मैं एक्टिंग तो करती हूँ, मैम एक्टिंग करती है कि छुप के थोड़ा सा सरप्राइज एलिमेंट लाएं और है ना, पर पता नहीं सही से नहीं, मतलब दिखा देती कभी हाथ। लास्ट वीडियो में भी मैंने ऐसा करा था, फिर मेरा हाथ दिख गया और मेरा सारा सरप्राइज। वैसे मुझे पता है इन छोटी छोटी चीज़ों से आप लोग नहीं सरप्राइज होते हो, है ना। आजकल तो पता नहीं कौन, यार मुझे एक फ्री फायर ही गेम रटा हुआ है आप लोगों का, जी टी ए एक हम लोगों के टाइम पे भी मतलब होता था, मुझे तो बहुत गंदा लगता था। मेरा भाई, मेरा छोटा भाई है, वो मुझे खिलाता था ज़बरदस्ती, क्योंकि उसको एक अपने साथ पार्टनर चाहिए होता था जिससे वो बहुत आसानी से हरा दे, और मैं एफर्ट्स भी नहीं डालती थी। <laughs> मतलब गाड़ी तो वहाँ पे भी मुझसे कंट्रोल नहीं होती थी। तो बेटा कोई बात नहीं, कैसे हो वैसे, कैसे हो आप लोग सारे? कमेंट्स में यार सबसे पहले ना, सबसे पहले जैसे आप वीडियो ऑन करा करो, स्टार्ट क्या करा करो, एक बार बता दिया करो, जैसे अटेंडेंस देते हैं हम प्रेजेंट मैम, ऐसे स्कूल में यहाँ पर हाय मैम हेलो कैसे हो, पता, पता तो चले मुझे कौन कौन बच्चे आ रहे हैं, देख रहे हैं, हाँ किस किस की अटेंडेंस है इस क्लास में। तो सारे के सारे पहले सब कमेंट डाउन बिलो हाय या हेलो या जो भी आप कहना चाहते हैं, then start to watch the lecture. ठीक है बच्चों, और I hope आप लोग बहुत अच्छे हैं सारे, क्योंकि आप लोग वाकई में इतने अच्छे हो। मैम हमेशा आपसे आंसर्स पूछती हैं क्वेश्चंस के, आप हमेशा नीचे मैम को रिवर्ट करते हो। और क्या चाहिए मैम को? इंटरेक्शन तो चाहिए ना यार, इंटरेक्ट करा करो, मजा आता है। अच्छा बच्चों देख लीजिए चैप्टर सीक्वेंस सीरियल, फिर मैम वही बात कहेंगी, सीक्वेंस और सीरियल, हर चीज मैम आपको वैसे ही पढ़ाती आ रही है। एक सीक्वेंस बहुत नेसेसरी होता है। सीक्वेंस क्यों बता रही है ना मैम स्टार्टिंग से, अब बता दो मुझे कमेंट्स में जिसने मेरे स्टार्टिंग से लेक्चर पढ़े कि हमने सबसे पहले ये चैप्टर क्यों नहीं उठा लिया था। आप हर चैप्टर में समझते जा रहे हैं ना क्यों, क्योंकि फर्स्ट चैप्टर ही सबसे पहले पढ़ना क्यों नेसेसरी था, हमने कैसे स्टार्ट करा था, हमने सेवेंथ में सारे लाइफ प्रोसेसेस देखे हैं ऑर्गेनिजम्स में। सबसे पहले हमने न्यूट्रिशन एंड प्लांट्स देखा था क्योंकि वही जरूरी था, है ना बच्चे। फिर हमने न्यूट्रिशन एंड एनिमल्स देखा, है ना बच्चे। फिर हमने सॉइल देखी जिसकी वजह से सब कुछ है, वो न्यूट्रिशन जहाँ उगता है। फिर हमने वेदर क्लाइमेट अडेप्टेशन देखा था, हम लोग कैसे अडेप्ट करते हैं। फिर हमने क्या देखा, रेस्पिरेशन, एक और लाइफ प्रोसेस, डाइजेशन तो हमने न्यूट्रिशन में देख लिया था, ठीक है बेटा। हमने रेस्पिरेशन के बाद ट्रांसपोर्टेशन भी देखा सारे ऑर्गेनिजम्स में, रेस्पिरेशन भी हमने सारे ऑर्गेनिजम्स में देखा था। अब एक और तरीके का हम उसी कैटेगरी में आगे पढ़ने वाले हैं, reproduction in plants. हम रिप्रोडक्शन पढ़ेंगे कहाँ पर, प्लांट्स में। अब ये रिप्रोडक्शन होता क्या है, डेफिनेशन कोई नहीं रटेगा क्योंकि अभी मैम एक मिनट में समझाएंगी।
इसको तोड़कर आपको पूरे के पूरे टर्म को अभी समझ आ जाएगा। तो हम रिप्रोडक्शन पढ़ेंगे इन प्लांट्स। यहाँ पर हम ऑर्गेनिजम्स नहीं लिख रहे, मतलब सब में नहीं पढ़ रहे, हम यहाँ पे reproduction in plants पढ़ेंगे। तो इसी के साथ फिर मैम शुरू करती हैं। अच्छा जी, क्या क्या पढ़ेंगे हम? सबसे पहले तो रिप्रोडक्शन के बारे में जानना पड़ेगा जी, जिस चीज के बारे में चैप्टर है, क्योंकि इंट्रोडक्शन बहुत जरूरी है हमेशा। ठीक है बच्चा, इंट्रोडक्शन हो गया मैम। फिर हम किस किस तरह से रिप्रोडक्शन कर सकते हैं प्लांट्स, क्योंकि हम reproduction in plants पढ़ रहे हैं तो मोड्स पढ़ लेंगे। ठीक है, वही मोड्स हैं ये दो, तो हम मोड्स पढ़ेंगे। मोड्स में पहला मोड ये पढ़ेंगे, इस मोड के अंदर के तरीके एक ये पढ़ेंगे हम, और भी बहुत सारे तरीके वो सारे पढ़ेंगे। फिर दूसरा मोड सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, उसके अंदर क्या-क्या होता है वो सब देखेंगे हम लोग। ठीक है बच्चा, और उसके बाद लास्ट में कि किस तरीके से, क्योंकि प्लांट है ना, शुरुआत कहाँ से करते हो प्लांट की, सबने I am sure अपनी लाइफ में एक एक प्लांट तो सबने बचपन में तो सबको बहुत पसंद आता है, उसके बाद G T A, Y C T और ये हमें आलसी बना देती है, हम करते नहीं है। और उगाया भी तो नहीं बाई चांस किसी ने तो देखा तो जरूर होगा, आई एम सो श्योर। ठीक है, तो क्या शुरुआत कहाँ से है? सीड से। तो बहुत जरूरी है सीड के बारे में जानना, वो सीड कैसे जर्मिनेट हो रही है वो सब हम जानेंगे। ठीक है बच्चों, तो let us begin. Okay hi, मैं हर क्लास में लेके आती हूँ। देखो आप जैसे, आप में से दो इतने क्यूट, इतने क्यूट है ये, इतने ज्यादा क्यूट है ये, मैं खुद इन्हें निहारती हूँ थोड़ी देर खड़े होकर, इतनी ग्लशी बशी से है ना, है ना, इतनी अच्छी अच्छी चीक्स ले रहे हैं, चुकू छुकू छुटकू छुटकू से दोनों छुटकू। अच्छा जी, तो इतने खुश हैं आप लोग कि चलो मैम लेट अस बिगिन, शुरू करते हैं। हमें पढ़ना है रिप्रोडक्शन अबाउट प्लांट्स, और ये लोग ना थोड़ा थोड़ा ना पहले से थोड़ी थोड़ी ग्लिम्स भी लेके आए हुए हैं, आई एम श्योर जैसे आप लोगों को भी थोड़ा थोड़ा तो पहले से पता ही है जी। ठीक है मैम। अच्छा जी, अब ये क्या है हमारे पास? एक हमारे पास प्लांट है मैम, इसको हम मैम क्रॉप नहीं कहेंगे, क्योंकि क्रॉप तो क्या था, आपने सॉइल में हमें बताया था कि जब एक ही तरीके का प्लांट एक बहुत बड़ी हेक्टेयर लैंड पे उगा दिया जाए तो उसे हम क्रॉप कहते हैं। ठीक है, तो हम इसे प्लांट कहेंगे मैम, क्योंकि ये एक है। अच्छा जी, पर मैम हमें आप यही बताने वाले हो ना कि ये कैसे बन रहा है। ठीक है, इसकी फॉर्मेशन मैम बता देंगी अभी। ठीक है, मैम ने ये प्रॉमिस कर दिया हमें, फॉर्मेशन मैम बता देंगी। ठीक है, ठीक है, है ना। ये एक प्लांट से वन टू मैनी फॉरेस्ट कैसे बन रहा है, या एक एक प्लांट से आपका गार्डन कैसे बन जाता है, आप एक एक प्लांट को ग्रो करते हो पूरा गार्डन कैसे बन जाता है, अभी समझा देंगी मैम आपको, ठीक है। अब ये एक प्लांट से शुरुआत हुई, जिसे मैम बताती यूनिसेलुलर से हर चीज की शुरुआत हुई, एक प्लांट से शुरुआत हुई, जाकर बेटा आपका पूरा फॉरेस्ट या पूरा गार्डन बन गया। कितनी रिच पिक्चर है, राइट, कितने अच्छे कलर्स हैं। अब ये कैसे हुआ, एक से अनेक बन रहे हैं, कई एक जैसे भी बन रहे हैं, थोड़े थोड़े अलग भी बन रहे हैं, तो ये कैसे हो रहा है? इसी प्रोसेस को हम कहते हैं बेटा रिप्रोडक्शन। क्या कहते हैं? रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन। और यहां पर हम सिंस किंगडम प्लांट की बात कर रहे हैं तो reproduction in plants. अच्छा, किसी ने मुझसे कमेंट में पूछ रखा था मैम किंगडम प्लांट होता है या किंगडम प्लांट है, किंगडम एनिमेलिया होता है, तो किंगडम ह्यूमन बींग्स क्यों नहीं होता? बच्चे आप मेरे लेक्चर्स अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो मैम ने हमेशा बोला है that human beings, we human beings are also social animals. हम एनिमल्स की कैटेगरी में ही आते हैं बेटा। यहाँ पर ना जो खेल है ना, ये जो लोचा कर रखा है ना, सारा अंग्रेजी का लोचा है, है ना, लिटरल मीनिंग बता देती है, फिर बेटा हम सब कंफ्यूज होते हैं आके साइंस में। एनिमल का मतलब वो चार पैर वाले, चार टांग वाली वही चीज नहीं होती है बेटा, हम भी तो एडवांस्ड एनिमल ही है। कहाँ से शुरू हुए थे, कहते हैं ना बंदरों से ही तो हमारी शुरुआत हुई थी, एडवांस सबसे, क्योंकि हमारे पास एक ब्रेन है, एक वर्टेब्रेट, हमारी जो स्पाइनल कॉर्ड है, हम सबसे एडवांस है क्योंकि हम सोच सकते हैं और उस सोच को हम क्या कर सकते हैं, रियलिटी में ला सकते हैं। हम सबसे एडवांस्ड फॉर्म ऑफ एनिमल है। तो I hope बच्चों आपका ये वाला डाउट क्लियर हो गया होगा। इसीलिए पूरी धरती किंगडम प्लांट है, किंगडम एनिमेलिया, एनिमेलिया में हम लोग एनिमेलिया में आते हैं, ठीक है बच्चा। सो लेट्स मूव अहेड। हाँ जी, process of seed to plant या प्रोसेस ऑफ सीड या सीड्स टू अ फॉरेस्ट क्या होता है? सबसे पहले एक सीड को जरा सा गड्ढा करते हैं, डाल देते हैं। सपोज हमने लेमन की एक सीड डाल दी, ठीक है, थोड़े देर बाद आप यहाँ से देखते हो, यहाँ से एक छोटू सा वाइट सा कुछ आता है। मैं बचपन में देखती थी और मैं ना फिर उसको, छोटू बच्ची तो थी उस समय, समझ तो थी नहीं कि ऐसे हार्म नहीं करते हैं, मैं उसको ना उसे उसे ना ट्वीक करती थी, उसको तोड़ लेती थी। मुझे क्या पता था भाई यहीं से तो शुरुआत हो रही है, ना तोड़ती तो आज वो मेरे घर के बाहर बहुत बड़ा ट्री हुआ खड़ा हुआ होता, पर इट्स ओके। अच्छा यार एक बार पता क्या हुआ था, मैंगो की गुठली, मैंगो की छोटी सी गुठली थी, वो ऐसे ही ना मेन गेट के बाहर, मेरे मेन गेट के बाहर जगह है काफी सारी, तो वहां पर डल गई, ठीक है। अब बाई चांस हमें भी ध्यान नहीं वहां पे, और पता है कुछ दिनों बाद वहां से उसके भी इसी तरीके से ये ग्रोथ आउटरूशन आने लग गई, जबकि वहां पर कोई ऐसी प्रॉपर सॉइल या हमने अपने मन से नहीं उगाई थी, ठीक है, रेनी सीजन था उस समय, तो लाइफ कैन हैपन एनीवेयर। देख रहे हो आप लोग।
ऐसा किसी के साथ कोई एक्सपीरियंस हो तो प्लीज टेल मी, ठीक है। फिर ये थोड़ा सा और ग्रो करेगा, फिर ये अभी कहाँ ग्रो कर रहा है, ये अंडर, अंडरग्राउंड ही ग्रो कर रहा है, यानी सिर्फ इसका रूट सिस्टम ग्रो कर रहा है, ठीक है। रूट सिस्टम जो कि अंडरग्राउंड होता है। सॉइल में चैप्टर में हम बहुत कुछ पढ़ के आए हैं, इसमें क्या-क्या होता है, सॉइल में गड्ढे होते हैं तो उसमें क्या-क्या प्रेजेंट, आई मीन स्पेसेस होते हैं तो क्या-क्या होता है, ठीक है। फिर ये वहां से जब सारा खाना लिए जा रहा है तो थोड़ा सा और बड़ा हो, जैसे आप लोग होते हो इत्तू से फिर इत्तू से फिर इत्तू से फिर इत्तू से आपके पता चलता है अंदर के पहले हाथ बन रहे हैं जी, पैर बन रहे हैं जी, मुंह बन रहा है, फिर आप बाहर आए हैं तो फिर आप इतने हैं, इतने हैं, इतने हैं, ठीक है बच्चा। फिर उसके बाद शूट सिस्टम यानी अबव द ग्राउंड जो पार्ट होता है प्लांट का, आप ध्यान से सुनेंगे तो टेंशन होगी ही नहीं, उसे हम कहते हैं शूट सिस्टम, ठीक है बच्चा, शूट सिस्टम, ठीक है। फिर शूट सिस्टम और इलांगेट होगा, इलोंगेट मतलब बढ़ेगा, ठीक है, बढ़ना, खिंचना, लंबाई में बढ़ना, इलोंगेट होगा। और रूट सिस्टम भी इलोंगेट होगा, मतलब रूट और डीप जाएंगी लेयर्स ऑफ सॉइल में और शूट और ऊपर आएगा। फिर ऐसे so on and so forth, और आपका क्या बन जाएगा, कंप्लीट प्लांट बन जाएगा। फिर वहां से सीड आई, आपने एक और प्लांट उगाया, एक और प्लांट उगाया, एक और बड़ा गार्डन बना, फिर एक खेत बना, फिर फॉरेस्ट बन गया, है ना बच्चा। चलो तो ठीक है, रिप्रोडक्शन मैम हमें समझा दीजिए एक बार, आप अभी कह रहे थे, ठीक है बेटा समझा देते हैं। तो है आपका री प्रोडक्शन, ओके। स्प्लिट करने वाली स्ट्रैटेजी होती है मैम की, बीच में से स्प्लिट कर देती है मैम। री प्लस प्रोडक्शन कर दिया, री दोबारा या दोबारा, प्रोडक्शन बनाना। ओ, मैं यार इसकी स्पेलिंग गलत लिख जाऊंगी, इसलिए उत्पादन करना यानी बनाना, मतलब कि क्या, मतलब कि क्या, to produce from the previous, लाइक द प्रीवियस, पुराने से पुराने जैसा बना देना, नया, पुराने से पुराने जैसा नया बना देना बच्चा, तो उसे हम क्या कहेंगे? बिल्कुल सही समझ गए, रिप्रोडक्शन, यानी प्रोडक्शन के आगे री लगा है, जो चीज है उसी को दोबारा बना देना। अब कई चीज एग्जैक्टली सिमिलर होती है, कई चीज एग्जैक्टली सिमिलर नहीं होती है, थोड़ी थोड़ी कॉपी होती है। जैसे हम लोग हैं, हमारे पेरेंट की एग्जैक्ट कॉपीज नहीं है, पर सिमिलर तो है अपने पेरेंट से, ठीक है, तो हम भी रिप्रोड्यूस हो रहे हैं। और कुछ होते हैं जैसे प्लांट्स हो गए या एनिमल्स हो गए, वो एग्जैक्ट कॉपी यूँ की यूँ छप जाती है, कोई चेंजेस नहीं होते, तो वो भी रिप्रोड्यूस हो रहे हैं, यानी पुराने से पुराने जैसा नया बनाना इज योर रिप्रोडक्शन। ओके बच्चा, सो लेट्स मूव अहेड। अब आपको सबसे बेसिक जिस समझ आ गई, आप पूरा चैप्टर आपकी मुट्ठी में है, आप टेंशन वाली कोई बात नहीं है। एंड आई होप ट्रांसपोर्टेशन अच्छे से सबको समझ आया होगा, हार्ट को कैसे पढ़ना है, जिस तरीके से मैम ने पढ़ाया है वैसे ही अगर पढ़ेंगे कभी कंफ्यूज नहीं होंगे। एओर्टा, वेना कावा, ठीक है, atriums, atria, ventricles, right side, left side, pulmonary artery, pulmonary vein, confuse नहीं होना है, ठीक है बच्चा। तो रिप्रोडक्शन क्या है? अब वेरियस पार्ट ऑफ प्लांट, जैसे कि कौन कौन से पार्ट होते हैं, रूट्स होती हैं अंडरग्राउंड में, फिर ऊपर शूट सिस्टम में क्या क्या आता है, लीव्स आती हैं, ब्रांचेस आते हैं, फ्लावर्स आते हैं, फ्रूट्स आते हैं, वो सब क्या है, क्या है जो आपके, ठीक है, बहुत सारे पार्ट्स हैं, उसमें से जो रूट, स्टेम्स और लीव है, सारे नहीं बेटा, इन पार्ट्स को देखना कभी अपने मन से सारे नाम ले लो, जो आपके रूट, स्टेम्स और लीव, नीचे के रूट, टहनियां और पत्तियां, वो है वेजिटेटिव पार्ट। वेजिटेटिव पार्ट, इसका मतलब आपको मैं समझाऊंगी, ठीक है, मतलब कि वो वेजिटेटिव, इसमें इस तरीके से वेजिटेटिव, और दूसरा बेटा जो कि दूसरी नई चीज को एग्जैक्टली ग्रोथ नहीं दे सके। अब सीड आपका वेजिटेटिव नहीं है, क्योंकि एक नया प्लांट किससे बनता है, सीड से बनता है ना, तो आपका वेजिटेटिव पार्ट नहीं है। वेजिटेटिव का मतलब ये मत लगाना जो सब्जी बना सके, ना ना। हाँ, अगर आप ऐसे भी सोच लें तो एक बात बताओ, अगर आप पत्ती को तोड़ के कहीं, आप क्या कहते हैं, लीफ को तोड़ के अगर आप ग्राउंड के अंदर डाल दे तो क्या लीफ दोबारा एक प्लांट ग्रो कर देगी? नहीं ना। तो आपका, और या टहनी को तोड़ के डाल दे, वो तो खत्म है, नहीं करेगी ना। तो रूट, स्टेम और लीव्स, ये वेजिटेटिव पार्ट है प्लांट का, ठीक है बच्चा।
ठीक है। और after a certain period of growth plant bear flower. अब उगते ही तो जरा सा प्लांट तो फ्लावर नहीं दे देता, आपने देखा एक सर्टेन हाइट तक पहुंच जाता है एक टाइम के बाद, तब उसमें फ्लावर्स आने शुरू होते हैं। बिल्कुल मैम ये बात हमें पता है ऑलरेडी। और उसके बाद वही जो फ्लावर होते हैं वो किसमें डेवलप करते हैं, फ्रूट में डेवलप करते हैं। अब किसी किसी को अब समझ आ रहा है मैम वो फ्रूट वाला टमाटो इज अ फ्रूट और अ वेजिटेबल का आंसर क्यों नहीं दे रही थी। कुछ कुछ मिस्ट्री यहाँ पे सॉल्व होगी। फिर उसके बाद हम जो नेक्स्ट चैप्टर फॉरेस्ट पढ़ेंगे उसमें इस मिस्ट्री को हम जरूर सॉल्व करेंगे। Let the mystery continue in the chat. Okay बच्चा, तो वो प्ला-, वो फ्लावर किसमें कन्वर्ट हो जाता है, फ्रूट्स में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। The part of plant that participate in the process of sexual reproduction are called reproductive organs. जैसे humans have reproductive organs, you all know, वैसे ही plants के भी reproductive organs होते हैं, ऑब्वियसली होते हैं, तभी तो reproduction in plants हम पढ़ रहे हैं। और वो reproductive organs कौन-कौन से नहीं है, रूट, स्टेम्स और लीव्स उसके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन नहीं है, वो उसके वेजिटेटिव ऑर्गन्स हैं, वेजिटेटिव पार्ट्स हैं। और अपार्ट फ्रॉम दीज थ्री जो इनकी सीड है या वो सब क्या है, वो सेक्सुअल पार्ट्स हैं, सेक्सुअल ऑर्गन्स हैं, ठीक है। रिप्रोडक्टिव पार्ट कौन सा हुआ, फ्लावर, क्योंकि बेटा प्लांट फ्रूट कहाँ से मिल रहा है आपको, फ्लावर से ही तो मिल रहा है, राइट। फ्लावर, फ्लावर जो भी आप लोग कहते हैं वहीं से तो मिल रहा है। तो आपका रिप्रोडक्टिव पार्ट इज योर फ्लावर और आपका वेजिटेटिव पार्ट इज योर बच्चा ये तीन। वेरी क्रूशियल क्वेश्चन, इस स्लाइड में आपको इन दो क्वेश्चंस पे ध्यान देना है, वेजिटेटिव एंड रिप्रोडक्टिव पार्ट, ठीक है बच्चा। लेट्स मूव अहेड, ठीक है। अब मोड्स हमने देखा था शुरू में कि हम मोड्स भी पढ़ेंगे किस तरीके से होते हैं, तो दो मोड्स होते हैं, एक तो एसेक्सुअल और एक, एक सेक्सुअल। ये हम कंटेंट में देख के आए थे कि इनके अंदर भी कुछ और तरीके होते हैं, मोड्स होते हैं। तो एसेक्सुअल और सेक्सुअल यानी कि डिफरेंस क्या है दोनों में, ए का है, मतलब कि ये सेक्सुअल के लिए क्या चाहिए आपको, ऑर्गन, राइट, वो वाले ऑर्गन्स, तो वो ऑर्गन्स दोनों में चाहिए, ऑब्वियस सी बात है बेटा, पर ये उन ऑर्गन्स की किस तरीके की हेल्प से हो रहे हैं और ये उन ऑर्गन्स के होने के बाद भी एसेक्सुअल क्यों है, ये अभी हम देखते हैं। इन दोनों में डिफरेंस क्या है, ठीक है बच्चा। सबसे पहले एसेक्सुअल ले लेते हैं। अब एसेक्सुअल का मतलब क्या है, सेक्सुअल जहां पे दो पेरेंट्स इन्वॉल्व हो, ठीक है, या दो प्लांट्स, हम प्लांट्स को पेरेंट्स की कैटेगरी में डाल रहे हैं सिंस हम उनका जो न्यू प्लांटलेट आएगा उसे हम ऑफ स्प्रिंग मानेंगे, ठीक है बच्चा। तो जहां दो पेरेंट्स है, दो गैमीट्स, गैमीट्स मतलब दो अलग अलग पेरेंट्स से आए हुए सेल्स, ठीक है, जो सेक्सुअल सेल्स होते हैं उन्हें हम गैमीट्स कहते हैं। तो टू पेरेंट्स और टू गैमीट्स, एसेक्सुअल पढ़ रहे हैं ना बच्चा, सॉरी सॉरी, एसेक्सुअल में वन पेरेंट। मैं तो आपको एक सेकेंड, जस्ट अ सेकेंड बेटा, दिमाग में सेक्सुअल आ गया, ठीक है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, वन पेरेंट और वन काइंड, ठीक है बच्चा, सिर्फ जिसमें एक ही पेरेंट। अब एक पेरेंट ये बड़ा अजीब लगा क्योंकि हमने तो ऐसा सुना नहीं है, है ना, ठीक है। एक पेरेंट जहां पे एक ही पेरेंट इन्वॉल्व हो वो हुआ आपका एसेक्सुअल, इसलिए एसेक्सुअल, ठीक है। The process in which only one parent is involve और वही एक नए इंडिविजुअल को, इसको हम ऑफ स्प्रिंग भी कहते हैं, यानी कि बच्चा, ठीक है, ऑफ स्प्रिंग। और कैसा ऑफ स्प्रिंग होता है? Same kind, very crucial, asexual में सेम ऑफ स्प्रिंग लिख लीजिए, वन पेरेंट सेम, मतलब कि एग्जैक्टली कॉपी, ठीक है बच्चा। Asexual reproduction result in the formation of offspring और न्यू प्लांट्स विदाउट सीड्स। कैसे कैसे प्रोडक्शन होती है जो उसके ऑफस्प्रिंग्स होते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, उनमें सीड्स नहीं होती, सीड्स के रहित, सीड्स के बिना, ठीक है बच्चा, ठीक है। अब मेथड्स देखते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के किस किस मेथड से होते हैं। सबसे पहला वेजिटेटिव प्रोपोगेशन होता ही होगा क्योंकि हम वेजिटेटिव पार्ट्स पढ़ के आए थे, स्टेम, रूट्स और लीव्स, तो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन वो इन्वॉल्व होगी, ठीक है बच्चा। फिर बडिंग, अभी देखते हैं कौन कौन से थे। एक तो हो गया वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जब समझाऊंगी तो नाम भी याद हो जाएंगे। फिर एक प्रोसेस होगा जिसमें बड बनता होगा, बड देखा है, छोटू सा एक राउंड सा ऐसे आप बना, जैसे आटे की लोइयां बनती है ना, ऐसे ऐसे उसमें से ऐसे ऐसे तोड़ते रहो, छोटे छोटे से गोले बॉल्स, छोटे छोटे सी। फ्रेगमेंटेशन यानी कि फ्रेगमेंट, छोटे छोटे पार्ट बन जाना, एक पाइप में से छोटे छोटे हिस्से काट दो, बस ये जो समझ रहे हो यही है ये प्रोसेस। इसी को हम यही इसी तरीके से जैसे नाम है ना वही बस प्रोसेस है सारा का सारा। स्पोर फॉर्मेशन यानी छोटे छोटे से स्पोर्स देके छोटे छोटे से ऐसे स्पोर्स बनते होंगे इसमें, ठीक है जी। जिस समझ आ गई, अब आगे फटाफट समझ लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, इसमें क्या होता है, कहाँ से बन रहा है ऑफस्प्रिंग, वेजिटेटिव यूनिट, यानी आपके, मैं अपने कलावा एक बार, कलावा भाई साहब बार बार अपने आप भी लिख रहे हैं, यानी रूट्स, लीव्स and stem. हमारे वेजिटेटिव पार्ट्स थे, हमारे वेजिटेटिव पार्ट्स से जो प्रोपोगेशन मतलब बन रहा है वहां से ऑफस्प्रिंग, उसे हम क्या कहते हैं, वो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के अंदर आता है और उसे हम कहते हैं प्रोपोग्यूल्स, प्रोपेग्यूल्स। ठीक है बच्चा, आगे चलते हैं। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन बाय स्टेम्स। अब तीन तरीके की, क्योंकि हमारे कौन कौन से हैं वेजिटेटिव यूनिट, कौन सी है, रूट्स है, लीव्स है और स्टेम है। तो पहले देखें कि आपकी स्टेम से कैसे होती है। ठीक है बच्चा, देखते हैं स्टेम में क्या होता है। स्टेम में टहनियां, ठीक है, शाखाएं उसकी, तो उसमें क्या होती है, उसमें ना छोटे छोटे आपने देखे होंगे बर्ड्स होते होंगे एक्सिल्स में, जहां पर स्टेम्स के साथ पत्तियां निकलती है ना। जैसे आप ये देखो, अगर मैं इसको एक स्टेम मान लूं और ये आपकी लीफ है, तो ये जो पार्ट होता है एक्सेल कहते हैं, यहाँ से ये नोड, यहाँ से जो ये वाला जो आपका जो यहाँ पर बर्ड्स होते हैं छोटे छोटे से, कई बार आपने नोटिस करा होगा जरा जरा से एकदम राउंड सा ग्रीन क्रीचर होता है। ठीक है, तो बेटा वो बर्ड्स वहां से क्या होता है, दे रिप्रेजेंट द एक्सेल, बता दिया मैम ने, वो अटैचमेंट पॉइंट जो है जहां से लीव स्टेम पे अटैच हो रही है। ठीक है, अब वो डेवलप करता है ऊपर शूट सिस्टम में, और ये इसका कौन सा बर्ड है, वेजिटेटिव बर्ड। ठीक है, अब वेजिटेटिव बर्ड न्यू प्लांट को राइज कर सकता है, हमें पता है। These bud consist of short stem, छोटी छोटी टहनियां होती हैं। ठीक है, यानी कि जिसमें छोटी छोटी टहनियों में छोटे छोटे देखिए बहुत सारे पत्ते एक साथ एक साथ एक साथ ओवरलैप होते हैं, वैसे वाले। ठीक है बच्चा, आगे चलते हैं। फिर ये देखो स्टेम से कैसे करते हैं, तीन तरीके से ग्राफ्ट, बीच में से स्टेम तोड़ दी हमने, ठीक है, काट दी, और दूसरे प्लांट की स्टेम लाके दूसरे प्लांट के सहारे लगा दी और उसे ऐसे बांध दिया। अब मैम ऐसे कैसे होगेगा, आपको पता है मैंने बताया था आपको लास्ट चैप्टर में ट्रांसपोर्टेशन में हमारे कट लग जाता है तो दूसरी सेल्स भर, प्लेटलेट्स भर देती है। इसी तरीके से जब इन्हें हम एक सहारे से चिपकाए रखेंगे तो जो खाली जगह है वहां पर भी तो सेल्स की फॉर्मेशन हो जाएगी और ये एक पूरी ब्रांच बन जाएगी। ठीक है बेटा, तो मेथड कौन कौन से, कटिंग यानी काट दिया पहला, फिर लेयरिंग, ये तो है बेटा आपका कटिंग, लेयरिंग मतलब एक के ऊपर एक लगा दिया, लेयरिंग, ये आपका ग्राफ्ट बन जाता है, ये है ग्राफ्ट फॉर्मेशन। इसे हम जब दोनों को हम बांध देंगे अलग अलग टहनियों को तो उसे हम कहेंगे ग्राफ्ट फॉर्मेशन, यानी कि एक पार्ट के ऊपर किसी दूसरी चीज का पार्ट, जैसे एक ह्यूमन बीइंग को ऑर्गन ट्रांसप्लांट करते हैं ना, किसी और ह्यूमन बीइंग की आई लगाते तो उसे हम ग्राफ्ट कहते हैं। और ये प्रोसेस है हमारा ग्राफ्टिंग। ठीक है बेटा, लेट्स मूव अहेड देन। ठीक है बेटा, अब वेजिटेटिव लीव से देखते हैं, स्टेम से हमने देख ली। अब ये देखिए आप लीव्स, इसमें क्या होता है, लीव्स के साइड में छोटे छोटे से ये इस तरीके से आपने देखे ना, कभी कभी छोटे छोटे से और वो निकले होते हैं, जैसे इसमें मैंने दिखाया। अब उसके एजेस और मार्जिन्स पे जो लीव पे होती है, यहाँ से देखा यहाँ पर कभी कभी छोटी छोटी सी पत्तियां और निकलने लग जाती हैं, तो ये जो मार्जिन्स हैं यहाँ से न्यू लाइफ की फॉर्मेशन हो सकती है न्यू प्लांट की। ठीक है बच्चा, तो ये हो गई हमारी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन बाय लीव्स। किसके अंडर पढ़ रहे हैं हम? एसेक्सुअल में हम वेजिटेटिव देख रहे हैं, और वेजिटेटिव में किस किस तरीके से हो सकती है, स्टेम, लीव्स और रूट से। ठीक है, और स्टेम्स में कैसे हो रही थी, क्या मेथड फॉलो कर रहे थे, कटिंग, काट के लेयर कर दिया और ग्राफ्टिंग, ग्राफ्ट बन जाता है फिर। ठीक है, अब ये देखिए, अब रूट, अब हम इसे रूट क्यों कह रहे हैं, आपको पता है आलू अंदर उगता है, ठीक है, और स्वीट पोटैटो अंदर उगता है ग्राउंड के, तो वो रूट्स होती हैं, वो रूट्स खाते हैं ना, एडिबल रूट्स हैं वो। आपने देखा आलू में इस तरीके से वाइट वाइट से छोटी छोटी सी बल्ब्स, छोटी छोटी सी आईज निकल जाती हैं, तो वो फॉर्मेशन ऑफ न्यू लाइफ्स हैं। ठीक है बेटा, वहां से हम न्यू लाइफ प्रोड्यूस कर सकते हैं, प्रोड्यूस होती है। अब एडवांटेजेस भी पढ़ लेते हैं भाई, इसके क्या क्या फायदे हैं। तो जो प्लांट वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन से पैदा होते हैं, एक तो वो लेस टाइम लेते हैं, क्या बेटा, लेस टाइम टू ग्रो। ठीक है, और उनमें क्या होते हैं, फ्लावर्स और जो फ्रूट्स होते हैं वो अर्लियर, जो पहले आ जाते हैं सीड्स से जो उगते हैं। मतलब कि अगर आपने एक प्लांट वेजिटेटिव प्रोपोगेशन से उगाया और एक आपने सीड से उगाया, तो जो बेटा जो आपने वेजिटेटिव प्रोपोगेशन से उगाया है उसमें फ्लावर और फ्रूट दोनों जल्दी आएगा इन कंपेयर टू जो सीड में आता है। ठीक है बच्चा, और देखो ये रहा ना एग्जैक्ट कॉपीज, क्योंकि एक ही पेरेंट इन्वॉल्व है तो दूसरा कोई मिक्स मिक्सिंग का चांस ही नहीं है, because only one parent is involve. ठीक है, तो इसीलिए एग्जैक्ट कॉपी हो जाएंगे। आप समझ आ गया एग्जैक्ट कॉपीज क्यों होती हैं। ठीक है, in case of human beings there are two parents involve, इसीलिए दोनों का मिक्सचर होता है। ठीक है, एग्जैक्ट कॉपी किसी की नहीं होती है। ठीक है, फिर जी हमारा वेजिटेटिव के बाद था बडिंग। मैम ने बताया था जैसे आटे में से लोइयां टूटती हैं, ऐसे ही आप ये देखो एक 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 सेल थी, एक कुछ था, मतलब एक पूरा चीज थी, उसमें से ऐसे ऐसे एक, जैसे हम करते हैं ना ऐसे ऐसे बड ऐसे लेके आटे की लोई तोड़ ली, तो ये ऐसे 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 करते करते अलग हो गई और एक कई सारी लोइयां टूट गई एक आटे में से, तो वो हो गया बडिंग, यानी बड बन जाना, बड फॉर्मेशन।
ठीक है बच्चा, ठीक है। प्रोसेस में क्या होता है? अ डॉटर इंडिविजुअल, डॉटर मतलब ऑफस्प्रिंग ही लगा लो, बताया था ना मैम ने, ऑफस्प्रिंग कह लो, डॉटर कह लो, या बेबी प्लांट कह लो, बेबी प्लांट, ठीक है। Daughter individual is form from a small projection. ये क्या है? यही तो है वो स्मॉल प्रोजेक्शन, आउट्रूशन, बाहर को निकलता हुआ। प्रोजेक्शन क्या है? ये रही प्रोजेक्शन, समझ जाना आप, ठीक है। ये ऑन पेरेंट बॉडी, उसे हम बड कहते हैं। Small projection on the parent body, जो कि किसमें फॉर्मेशन देती है? इनटू अ न्यू ऑफस्प्रिंग या into a new daughter individual, ठीक है। किसमें फॉलो होता है? यीस्ट में। कैसे, किसमें होता है? यीस्ट में। ये इसका एग्जाम्पल है और बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बडिंग हम किसमें देखते हैं? बडिंग आते ही दिमाग में आना चाहिए कि इस तरीके से कौन रिप्रोड्यूस करता है? यीस्ट रिप्रोड्यूस करता है। वेजिटेटिव प्रोपोगेशन बाय रूट से कौन रिप्रोड्यूस करता है? हमारे ट्यूबर्स यानी हमारे पटाटो, स्वीट पटाटो, ठीक है बच्चा, ठीक है। ग्राफ्टिंग से यानी वेजिटेटिव प्रोपोगेशन ऑफ स्टेम से रोज एक आपका रोज गुलाब आपका एक एग्जाम्पल हो गया, ठीक है बच्चा। अब फ्रेगमेंटेशन, जैसा कि वर्ड का मीनिंग कह रहा है फ्रेगमेंट, हिस्से कर देना, हिस्से कर देना, यानी कि एक लंबी सी ट्यूब है कोई, उसके हमने क्या करे, हिस्से कर दिए, ठीक है। यानी एल्गा ये किसमें होती है? एल्गा में बडिंग, यीस्ट में वेजिटेटिव प्रोपोगेशन आपके प्लांट्स में, और फ्रेगमेंटेशन किसमें हो रही है? एल्गा में। हम प्लांट्स के साथ साथ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी देख रहे हैं यहाँ पर रिप्रोडक्शन। तो एल्गा स्पाइरोगाइरा, ये एल्गा का ही नाम है, एक तरीके की एल्गा होती है, एक प्रकार की spirogyra, that are present in water bodies. Water bodies में देखा वो हरे हरे कलर की लेयर जो ऊपर जम जाती है वो एल्गा होती है, मैम ने फर्स्ट चैप्टर में भी बताया था, ठीक है। वो इस तरीके से उसमें से हिस्से हो जाते हैं और वो हिस्से फिर एलोंगेट होके एक पूरा ह्यूमन बीइंग बना लेते हैं, ठीक है। एक जैसे अगर ये एल्गा है से सपोज, ठीक है, इसके ये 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 हिस्से हो गए, फिर ये हिस्से आगे जाके आपके इस हिस्से ने बनाया आपका एक और, ये हिस्सा एलोंगेट होके एक और बना देगा, इसने जाके एक और बनाया और इसने जाके एक और बनाया, ठीक है बच्चा, बिल्कुल सही। आगे चलते हैं फिर।
चले अब फ्रेगमेंटेशन, पेरेंट बॉडी अगर जब मैच्योर हो जाती है, ऐसे नहीं कि अभी जो बना है डॉटर सेल वही दोबारा से फौरन के फौरन फ्रेगमेंटेशन कर देगी, थोड़ा टाइम होता है यार, ऑब्वियसली बड़े तो होंगे, थोड़ा टाइम तो लेंगे, ठीक है बच्चा, मैच्योर होके। अच्छा, अगर पानी और वाटर न्यूट्रिएंट अवेलेबल है तब ही, क्योंकि कहाँ एल्गा कहाँ देखी, हमेशा पानी के ऊपर देखी है, यानी इसका मतलब क्या हुआ कि उसके लिए पानी बहुत ज्यादा नेसेसरी है उसे, और हर चीज को काम करने के लिए, ग्रो होने के लिए न्यूट्रिएंट जरूरी है, तो उसके न्यूट्रिएंट्स उसे कहाँ से मिल रहे होंगे, ऑब्वियसली वाटर से मिल रहे होंगे, ठीक है बच्चा। तो alga will grow and multiply rapidly जहां पर उसे वाटर और न्यूट्रिएंट मिल जाएंगे, ठीक है बच्चा। स्पोर फॉर्मेशन यानी कि ऐसे छोटे छोटे, देखा है ये वाला देखा है कई बार आपने देखा होगा, वो एक प्लांट सा कुछ होता है, वो स्टेम, उसके ऊपर कुछ वाइट वाइट सा ऐसे बल्ब सा होता है, उसे फूक मारते हैं, वो बहुत सारे छोटे छोटे दाने दाने से फैल जाते हैं, तो वो होते हैं स्पोर्स, ठीक है बच्चा। वो किस में होता है, फंगस में। मैम एक बार लिख देती हूँ आपके लिए, आपका वन वेजिटेटिव, आपका टू बडिंग, आपका थ्री फ्रेगमेंटेशन और फोर्थ आपका बच्चा स्पोर फॉर्मेशन। कौन कौन से मोड है ये? ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के मोड हैं, ठीक है बच्चा, कंफ्यूज नहीं होएगा कोई भी। वेजिटेटिव प्लांट्स में हो रही थी, स्टेम्स ये आपके नोट्स से हो गए, ठीक है बच्चा, लीव्स एंड रूट्स में। बडिंग कहाँ हो रही थी आपकी? बडिंग बेटा यीस्ट में हो रही थी। फ्रेगमेंटेशन एल्गा में हो रही थी। वाटर में, वाटर में उसे न्यूट्रिएंट और वाटर मिल रहा था, यानी आपकी स्पाइरोगाइरा। स्पोर फॉर्मेशन कहाँ हो रहा था? फंजाई में हो रहा था, आपके फंगस में, ठीक है। अब तो कोई कंफ्यूज नहीं होगा बिल्कुल भी, मैम ने अलग से भी लिख दिया है सारा, ठीक है बच्चा।
ठीक है, स्पोर्स का वो जब आप फूक मारते हो उन, उन छोटे छोटे से दानों को तो वो हवा में उड़ जाते हैं, राइट। तो इन एयर्स वो स्मॉल स्फेरिकल छोटे छोटे से राउंड होते हैं, मैम ने बता दिया था, ठीक है। उनके चारों एक बहुत थिक प्रोटेक्टिव लेयर होती है, ऐसे ही नहीं है बेटा, नहीं तो इतनी छुई मुई सी चीज तो हवा में बस कुछ पता भी नहीं चलेगा। वो छोटे इतने छोटे से हैं, इतने सॉफ्ट लगते हैं, पर एक बहुत प्रोटेक्टिव कवर जो होती है, जो उसके अंदर जो उसका चीजें हैं उसे बहुत प्रोटेक्ट करके रखती है, ठीक है। किससे प्रोटेक्ट करती है? अनफेवरेबल कंडीशन, बताया ना मैम ने अभी, कंडीशंस कैसी हो सकती है। फिर क्या होता है, जब फेवरेबल कंडीशन जैसे ही आती है, वो जो बाहर का लेयर है वो फट जाता है और वो जो अंदर मटेरियल है वो निकल जाता है, ठीक है, और वो जर्मिनेट कर देता है into a new individual, into a new plant, ठीक है बच्चा। सो लेट्स मूव अहेड, ये मैम ने आपको समझा दिया। अब स्पोर फॉर्मेशंस, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। एयर इसे कहाँ तक लेके जा सकती है? बहुत दूर तक एयर और एयर और विंड के माध्यम से उगते हैं। देखो दिखा दिया मैम, इसी की बात कर रही थी, है ना, ऐसे ही उड़ जाते हैं, तो ये बहुत दूर तक एयर के माध्यम से जाते हैं। ये बहुत प्रोटेक्टिव लेयर होता है, ठीक है। जैसे ही अनफेवरेबल कंडीशन खत्म होगी, लेयर हट जाएगा और ये एक नए इंडिविजुअल में जन्म ले लेंगे, ठीक है। हाँ जी, अब आ गए हमारा एसेक्सुअल खत्म, सारे टाइप पढ़ लिए एसेक्सुअल के बेटा, तो अब हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पे आ गए। अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है? एसेक्सुअल तो हमें पता था, हमने स्टार्टिंग में मैम देख लिया था, वेजिटेटिव पार्ट से होता है हमारा, ठीक है। और वो हमारे तीनों पार्ट कौन से थे मैम? मैम वो थे हमारे स्टेम्स, रूट्स और लीव्स, ठीक है मैम। हमने उससे आपका सारा, आपने हमें एसेक्सुअल पढ़ा दिया, फिर आप हमें कह रही थी कि उसके बाद सेक्सुअल ऑर्गन भी होते हैं प्लांट के, वो आपने हमें बताया था शायद फ्लावर, तो हमने एसेक्सुअल खत्म कर लिया है, अब हमें पढ़नी सेक्सुअल ही है, ठीक है मैम। तो सेक्सुअल में हमें क्या पढ़ना पड़ेगा मैम? ऑब्वियसली फ्लावर ही पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि आपने फ्लावर ही तो उनका सेक्सुअल ऑर्गन बताया था, ठीक है। तो मैम फ्लावर पढ़ लेते हैं मैम। वैसे हम बहुत ज़्यादा ना सरप्राइज हो रहे हैं कि ऐसा है क्या सर, फ्लावर जिसे हम देख कितने खुश हो जाते हैं, ऐसे ही तोड़ के मरोड़ के फेंक देते हैं। देखो बेटा अंदर का स्ट्रक्चर आज पढ़ाएंगे। आज आपने जितने प्लांट तोड़े हैं, जितने फूल तोड़े, जितने फूलों का दिल दुखाया है ना, या आगे जाके किसी को देने वाले हैं वो फूल, वो क्या, वो इतना सिर्फ मामूली सा फूल नहीं है, उसके अंदर क्या क्या है ना वो सब आज आपको अपने आप बताएगा। लो आज आपकी क्लास ये फ्लावर लेगा, ठीक है बेटा, आ जाओ तो देखते हैं। अब ये मैंने लिया है example of a typical hibiscus plant. आपको हमेशा प्लांट नहीं, सॉरी, आपका फ्लावर, आप हमेशा ये जो पढ़ोगे इस तरीके के डायग्राम को रट लेना बाय हार्ट, क्योंकि हिबिस्कस जिसे हम गुड़हल का फूल भी कहते हैं, देखें वो रेड कलर का फूल, अगर नहीं देखा ना बाई चांस, तो अभी जिस फोन पे पढ़ रहे हो, जिस लैपटॉप पे पढ़ रहे हो, करो टाइप हिबिस्कस या गुड़हल, फौरन दिख जाएगा, फिर आपको समझ आ जाएगा चारों ओर आपने देखा कहीं ना कहीं जरूर होगा। वो रेड कलर का जिसमें एक अलग से कुछ निकला होता है क्राउन, वो क्यों पढ़ रहे हैं हम उसे? क्योंकि बेटा उसमें वो ऐसा वही हमने एज अ सब्जेक्ट इसलिए लिया है, आप किसी को भी आगे तक इवन हायर क्लासेस तक हम वही प्लांट फ्लावर पढ़ते हैं क्योंकि उसमें ये सारे उसके ऑर्गन्स बहुत इजीली एक्सपोज्ड होते हैं, आप इजीली देख सकते हो। समझ आ गया? तो जी ये रहा आपका प्लांट जो कि पिंक कलर का बहुत सुंदर है। अब क्या है, प्लांट एक रिप्रोडक्टिव पार्ट है, मैम ने बता दिया था, ठीक है बेटा। उसके बाद they help in the sexual reproduction, बता दिया था मैम ने कि इसी से फ्रूट्स और सीड्स प्रोड्यूस होती हैं, ठीक है। जिस जिसको भी याद था ना उस सब के लिए एक स्टार, दो स्टार, तीन स्टार, चार स्टार, पांच स्टार, क्योंकि मैम हर स्लाइड को ऐसे डिजाइन करती हैं कि पीछे से कनेक्ट हो, कुछ भी उठा के बीच में नहीं ला दिया, आप पीछे से कनेक्ट होगा तो आपका रिवीजन हो जाएगा और आप उस, उस कनेक्शन में समझते जाओगे। ऐसे ही बुक उठाओगे तो क्या करना पड़ेगा, type of reproduction is vegetative propagation, budding, yeast. And vegetative propagation में क्या होता है, it occurs by, it happens by stems. ओहो हो, नहीं नहीं, it it occurs by fragmentation too. कर दिया कंफ्यूज। फ्रेगमेंटेशन तो एक टाइप की वेजिटेटिव प्रोपोगेशन खुद थी, आपने वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में उसके पार्ट्स में फ्रेगमेंटेशन लिख दिया। तो ऐसी कंफ्यूजन कब होगी, जब रट्टा मारोगे और समझोगे नहीं सीक्वेंस में, ठीक है। अच्छा जी, प्लांट के पेटल को सेपल कह दिया, सेपल को पेटल कह दिया, जब समझोगे नहीं तो यही करोगे, ठीक है। बडिंग एल्गा में हो रही थी मैम, हाँ मैम बडिंग तो एल्गा में हो रही थी, यीस्ट में क्या हो रहा था फिर मैम? हाँ यीस्ट में हो रही थी बडिंग, तो कंफ्यूज नहीं होना है ना, तो ऐसे पढ़िए जैसे मैम पढ़ा रही। आ जाए फिर प्लांट पे, ठीक है बच्चा। आई I mean mean, अरे यार प्लांट पे क्यों आ जाए, आपके फ्लावर पे आ जाए मैम भी ना। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, टू पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं, मतलब क्या मैम? ओहो स्टार ही स्टार दोगी क्या मैम आप? मैम मतलब आप दो फ्लावर्स की बात कर रही हैं? हो भी सकता है और शायद नहीं भी हो सकता, देखते हैं फिर, शायद दोनों केस भी वैलिड हो सकता है। आ जाओ, टू पेरेंट्स इन्वॉल्व या टू जेंडर्स इन्वॉल्व, ठीक है। क्या होता है रिप्रोडक्शन बेटा, जहां पर दो जेंडर रिप्रो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या हुआ आपका, सेक्सुअल, जहां पर दो जेंडर्स, दो अलग अलग जेंडर्स, ठीक है, मेल या फीमेल जेंडर, ठीक है, या दो पेरेंट्स कह लो आप, वो मिलकर रिप्रोड्यूस कर रहे हो, अपने जैसा कुछ बना रहे हो। अब अपने जैसा किसके जैसा बनेगा, दोनों का कुछ कुछ मिक्सचर आएगा और चीज बन जाएगी, ठीक है। तो रिप्रोडक्शन अपने जैसा पुराने से पुराने जैसा नया बनाना, जिसमें एक से ही बनेगा एसेक्सुअल, जिसमें दो से सेक्सुअल।
फ्लावर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आ जाओ देखते हैं, ठीक है। इन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आप मेल सेल, जैसे मैम ने बताया था गैमीट जिसे हम कहते हैं, दो सेल्स होती हैं गैमीट्स, एक मेल एक फीमेल सेल, ठीक है। Male cell is produced by male part of flower, flower के अंदर ही मेल पार्ट होता है और वो कहाँ फ्यूज करता है? फीमेल सेल, यानी कहाँ पर होती है? फीमेल पार्ट ऑफ फ्लावर। आपकी male cell plus female cell, ये होती है आपकी मेल पार्ट में, ये होती है आपकी फीमेल पार्ट में, और ये दोनों कहाँ मिलेंगे आपको? फ्लावर में। नेसेसरीली या एक ही फ्लावर के या अलग-अलग फ्लावर के। अब ये जो लिखा था उसे सिंप्लीफाई करके यहाँ लिख दिया, कंफ्यूज कोई नहीं होएगा, ठीक है बच्चा। अब जब ये दोनों सेल मिलती हैं तो जो सेल यानी gametes male cell plus female cell क्या बनाता है? जाइगोट। और जाइगोट क्या होता है भूलेगा नहीं कोई, मैं आज बता रही हूं आप लोगों को बच्चा। Zygote is fertilized cell, fertilized cell या फिर फर्टिलाइज्ड विमेन एग, क्योंकि हमेशा विमेन के वूम्ब से बच्चा जन्म लेता है। फर्टिलाइज्ड फीमेल एग, जब एग में, जब एग खाली एग है उसकी फर्टिलाइजेशन नहीं हुई तो वो तो उसे हम फीमेल एग कह देंगे। वो जाइगोट कब बनता है फीमेल एग से? जब उसमें मेल सेल मिल जाती है, तब वो क्या हो गया? उपजाऊ हो गया, फर्टिलाइज हो गया, और उसे हम कहते हैं जाइगोट। और वो जाइगोट वूम्ब में यानी कि कोख में, फ्लावर में भी फीमेल पार्ट में कोख होती है जिसे हम ओवरी कहते हैं, ठीक है। अभी देखते हैं, ठीक है बच्चा। और these gametes when combined they form zygote and the process is called fertilization. What is fertilization? बता दिया मैम ने। When two genders या two cells, male और female, they combine together, ठीक है, they combine together and they form fertilized female egg cell. They, then the process is called fertilization. कितना इजी था। अब जी गुड़हल का फूल, आपका हिबिस्कस के फूल में सब कुछ पढ़ लेते हैं क्या क्या होता है। आपने अच्छे से देखा होगा, नहीं देखा तो साइड में अभी निकाल लीजिए अपने गूगल पे और देखते रहिए।
ये जो बाहर red red pink pink colour का बहुत सुंदर सा वेरी ब्यूटीफुल, जिसे देख के सब पागल हो जाते हैं, और मुझे यही फूल अपने लिविंग रूम में सजाना है, यही ड्राइंग रूम में सजाना है, यही मुझे मैम को देना है टीचर्स डे पे, ठीक है। तो वो है बाहर की कवरिंग, वो है ये कवरिंग, इसे हम क्या कहते हैं? पेटल। कंफ्यूज नहीं होना, मैं फिर बता रही हूँ सेपल पेटल में, उसे हम कहते हैं पेटल, पत्तियां, फूल की पत्तियां बाहर की, ठीक है। ये किस लिए होती हैं? ब्यूटीफुल होने का मतलब क्या होता है? कोई ब्यूटीफुल है तो सब अट्रैक्ट होते हैं। टू अट्रैक्ट, टू अट्रैक्ट किन्हें अभी बताएंगे आगे किन्हें अट्रैक्ट करती हैं ये। टू अट्रैक्ट, सुंदर चीज बाहर ब्यूटीफाई, आप अच्छे से क्यों सीनरी सजाते हैं या एक गिफ्ट को रैपर में डालते हैं ताकि वो अपीलिंग लगे, सुंदर लगे, अट्रैक्टिव लगे, ठीक है बच्चा, फ्रस्ट्रेटिंग ना लगे, ठीक है। तो उसलिए आपका पेटल। अब फिर आपने देखा है नीचे हर फ्लावर के छोटा सा नीचे स्टेम से निकलती हुई दो पत्तियां जो फ्लावर से हमेशा चिपकी रहती हैं, बहुत छोटी छोटी सी, वो सहारा सा लगता है, उसे कहते हैं हम सेपल। कंफ्यूज नहीं होना, वो हरे कलर का पार्ट है सेपल, ऊपर की पत्तियां चाहे कोई भी कलर की हो, अलग अलग फ्लावर अलग अलग कलर के होते हैं, उन्हें हम कहते हैं सेपल, आई मीन पेटल, ठीक है। और नीचे वालों को सेपल, ठीक है। फिर उसके बाद आपने देखा बीच में इस तरीके का एक लेयर होता है, फ्लास्क जैसा दिखता है, जो फ्लास्क जैसी शेप होती है, ऐसे फ्लास्क होता है ना, नीचे से ऐसे, फिर यूं ऊपर उसकी लंबी सी नेक होती है। इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं, ये पूरा का पूरा जो पार्ट होता है ये आपका फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है। ये क्या है आपका? फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, ठीक है बेटा। अब इसमें क्या क्या पार्ट है इसमें देख लो। सबसे ऊपर जो इसका पार्ट होता है, सबसे ऊपर जाके उसे हम कहते हैं स्टिग्मा। स्टिग्मा जो थोड़ा फूला हुआ सा पार्ट होगा, जो लंबी सी इसकी लाइन होगी, इसका नेक होगा, उसे हम कहेंगे स्टाइल। क्या स्टाइल में खड़े हो यार, स्टाइल, ठीक है। और नीचे जो इसका फ्लास्क शेप होगा वो है इसकी, कहां पे जाइगोट जा रहा था? वूम में, यानी ओवरी, ओवरी, यस। और ओवरी के अंदर ये ओव्यूल्स, क्या होते हैं ओवरी के अंदर? ओव्यूल्स होते हैं, ठीक है। और ये पूरा पार्ट फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को हम क्या कहते हैं? पिस्टल। हम क्या कहते हैं? पिस्टल कहते हैं, ठीक है बच्चा, कंफ्यूजन नहीं होगी। ये बीच में सबसे सेंटर में फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है, उसे हम कहते हैं पिस्टल। और उसके तीन पार्ट हैं, सबसे ऊपर वाला स्टिग्मा, लंबी सी स्टाइल में जो नेक खड़ी है दैट इज योर स्टाइल, और नीचे जो फ्लास्क शेप, मतलब ऐसे राउंड सा शेप है, वो उसकी ओवरी हो गई। आप समझ गए जाइगोट बन के कहाँ जाता होगा? यहाँ आता होगा, ठीक है बच्चा।
अब इसके साइड में आपने देखा होगा इस तरीके से ऐसे ऐसे और लाइन छोटी छोटी पतली पतली सी खड़ी रहती हैं, ऊपर येलो येलो सा कुछ कुछ होता है जिसपे दाने दाने होते होंगे। वो क्या होता है? वो होता है आपका मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, यानी कि आपका स्टेमन। आप कंफ्यूज नहीं होंगे, हम यहाँ पर बहुत सारी टर्म्स आ गई हैं क्योंकि मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, ऑर्गन, ठीक है। अब इसमें क्या है, नीचे एक डंडी होती है और ऊपर एक थोड़ा फूला सा पार्ट होता है। जो फूला सा पार्ट होता है वो होता है क्या, एंथर, उसे हम कहते हैं एंथर। और जो लंबी सी डंडी होती है उसे हम कहते हैं फिलामेंट, उसे हम क्या कहते हैं, फिलामेंट। अब जिससे बच्चे कंफ्यूज ना हो तो मैम दोबारा लिख देती हैं। अरे यार नहीं, आप नहीं चाहिए हमें, ठीक है। मेल और फीमेल, मेल ऑर्गन क्या है हमारा और फीमेल ऑर्गन क्या है हमारा, ठीक है बच्चा। एक और बार ये देखो, हमारा ये बीच वाला था सारा आपका फीमेल ऑर्गन, ठीक है बच्चा। और हमारा जो ये जो साइड में थे काफी सारे, एक नहीं थे, फीमेल ऑर्गन एक था, काफी सारे थे मेल ऑर्गन, ठीक है बेटा, ठीक है बच्चा। फीमेल ऑर्गन और मेल ऑर्गन, तो फीमेल ऑर्गन को कहते हैं पिस्टल। कंफ्यूज कोई नहीं होगा कभी, मेल ऑर्गन को पिस्टल कह दो आप। एक ही फ्लावर के अंदर होते हैं दोनों ऑर्गन, अलग-अलग लोगों के पास नहीं, एक ही फ्लावर में है, ठीक है बच्चा। और कुछ फ्लावर होते हैं जिसमें एक एक और एक एक भी होता है, दोनों तरीके के होते हैं, वो भी हम आगे देखेंगे, ठीक है। और पर नाम सेम रहेंगे। Male organ, male reproductive system is your stamen, ठीक है बेटा। स्टेमन और पिस्टल, स्टेमन में क्या होती है, क्या होती है बेटा, एंथर। और आप बताएंगे मुझे जो लॉन्ग रॉड थी वो क्या थी, ठीक है। पिस्टल में सबसे ऊपर स्टिग्मा, जो फिर लॉन्ग रॉड जा रही थी स्टाइल। कमेंट्स में इसका आंसर देखूंगी मैं बेटा, अब छोड़ेगा नहीं कोई भी। एंड नीचे उसका ओवरी जिसके अंदर थे ओव्यूल्स। अब कोई कंफ्यूजन? ठीक है, ब्यूटीफुल पार्ट था पेटल, उसके सपोर्ट में था सेपल। ठीक है, अब कोई कंफ्यूज नहीं होगा। मैम ने इसलिए फटाफट बता दिया, कहीं वहां से देख के फिर लिखो, नहीं आप तो खुद भी कर लोगे। ये लो जी, तो दिख, मैं ही दिखाती हूँ आपको क्या था। एंथर ऊपर स्वेलन पार्ट और नीचे वाले जो लॉन्ग रॉड थी फिलामेंट्स, तो भर देना। ठीक है बेटा, लो मैम ही भर दें यार आपके लिए, मैम ही भर देती हैं। फिलामेंट मतलब एक लॉन्ग रॉड ही तो होती है। इस तरीके से ट्रिक से याद करा करो। ठीक है बेटा, अब सेपल दोबारा से रिवाइज करते हैं। यहाँ पे ये था सेपल, ये था पेटल्स, ये था फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट जिसका नाम था पिस्टिल। पिस्टिल में ये था स्टिग्मा, ये थी स्टाइल, ये थी ओवरी, इसके अंदर ओव्यूल, साइड में मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स हैं बहुत सारे, इनका नाम था स्टेमेन, सबसे ऊपर एंथर और ये नीचे रॉड्स फिलामेंट। ठीक है बच्चा, हो गई रिवीजन। अब सबसे पहले सेपल देख लेते हैं। ये green leaf like outer most structure है, मैम ने बता दिया था फंक्शन क्या है, to protect the flower when it comes out of bud. अच्छा, सारे सेपल टुगेदर मतलब ये एक, ये सारे जितने भी सेपल होते हैं चारों ओर होते हैं ना प्लांट के पूरे, हम तो सिर्फ ऐसे देख रहे हैं, थ्री डी में देखो तो पूरे नीचे, पूरे वो नीचे वो लीव्स ही उसे कवर रखती है, तो वो सारे मिलके क्या बनते हैं, कैलिक्स। उसे हम क्या कहते हैं, कैलिक्स। ठीक है, वो किस लिए है, सपोर्ट कर रहा है जब वो बड होता है, क्योंकि देखो जब वो बड है तो उसका आउटर मोस्ट लेयर है, आउटर मोस्ट लेयर है कैलिक्स, मतलब सारे सेपल एक साथ। फिर ये ग्रो कर गया फ्लावर में, और ये ग्रो कर गया तो ये छोटा सा नीचे क्या रह गया आपका कैलिक्स। ठीक है बच्चा, जो सपोर्टिंग रोल में होता है, और एक होगा तो सेपल। चलो बेटा आगे चलते हैं। फिर है petals, colourful and most attractive, बता दिया था अंदर पूरे जो अंदर होते हैं, ठीक है, इनको क्या कहते हैं, सारे पेटल्स को मिला के, सारे सेपल्स को मिला के कहते हैं कैलिक्स, और सारे पेटल्स पेटल्स, कोरोला, कोरोना नहीं, कोरोना से याद रखना, कोरोना मतलब बुरा, कोरोला मतलब सुंदर, ठीक है। सारे वो करोला, और किसे क्या करते हैं, अट्रैक्टिव होते हैं, इतने महक वाले होते हैं, इतने नीट एंड क्लीन बढ़िया से परफ्यूम, किससे अट्रैक्ट करते हैं? मैम ने बताया था पॉलिनेशन के लिए इंसेक्ट्स को, जो कि पॉलन ग्रेन्स लाते हैं। पॉलन ग्रेन्स कहाँ होते हैं? पॉलन ग्रेन्स एंथर के अंदर होते हैं। देखे हैं? देखे सबने है, बताती हूँ अभी कहाँ होते हैं बेटा पॉलन ग्रेन्स। वो जो आपकी फिलामेंट थी उसके ऊपर क्या था बेटा बताओ मुझे? उसके ऊपर एंथर था। आपने देखे उस फ्लावर में छोटे छोटे से ऊपर वो बहुत छोटे छोटे से दाने होते हैं येलो कलर के, वही तो है पॉलन ग्रेन्स। और उन्हें जब एक जगह से लाके दूसरे फ्लावर पे डाल दे मधुमक्खियां या कोई इंसेक्ट, तो वो पॉलिनेशन हो जाता है और वो हमारे फ्लावर पे आके बैठे इस तरीके से अट्रैक्ट करने के लिए उसके लिए पेटल होता है। और सारे पेटल मिलके करोला कहते हैं, और उस करोला को नीचे सपोर्ट कर रहा होता है सिंगुलर तो सेपल, अगर सारा हो तो कैलिक्स, बीच में फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जिसे हम पिस्टल कहते हैं, साइड में इतने सारे मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जिसे हम स्टेमन कहते हैं। स्टेमन में फिलामेंट एंथर होती है, एंथर में ये पोलन होते हैं, और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में ऊपर स्टिग्मा होती है, लंबी सी नेक स्टाइल, नीचे ओवरी जिसमें ओव्यूल, और वहीं पर वो पोलन ग्रेन्स जाकर बैठेंगे उस ओव्यूल में, क्योंकि वहीं तो जाइगोट बनाना है। चलें आगे, रिवाइज हो गया, ठीक है। स्ट्रक्चर ऑफ एंथर देख रहे हैं, ये ऊपर एंथर फिलामेंट मैम सारा समझा के आई है आपको, ठीक है। टॉप पे जो स्वोलन पार्ट होता है, ठीक है। स्टॉक मतलब डंडी, स्टॉक मतलब डंडी, ठीक है। ये ये स्टॉक है, इसे हम फिलामेंट कहते हैं, ठीक है बेटा। आगे चलते हैं, stamen, anther contains pollen grain, ma'am ने सारा बता दिया, जो कि क्या है, male gamete. What is male gamete? कोई नाम पूछ ले आपसे, टीचर पूछ सकती है। पॉलन ग्रेन्स, कंफ्यूज नहीं होना, male gamete is pollen grain, gamete कह दो या फिर सेल कह दो, ठीक है बच्चा। These appear as the yellow powder, बताया था मैम ने, स्टिकी स्टिकी से होते हैं। आगे चलते हैं, स्टिकी सब्सटेंस, ऐसे हाथ पे चिपक भी जाते हैं। आज ले, अब लेके देखना, ज्यादा फ्लावर पर बात करने की जरूरत नहीं है, ठीक है बच्चा। प्यार से, नजाकत से, थोड़ा नजाकत से फ्लावर के साथ। अच्छा, अब हम पिस्टल के बारे में पढ़ लेते हैं। सिग्मा स्टाइल, ओवरी, ओव्यूल, ये रहा ना ओवरी के अंदर ओव्यूल मैम बताया ही थी, सारा है आपका पिस्टल, ये है फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। अब क्या आता है आपका जो पॉलिनेशन से इंसेक्ट ने या तो एक ही फ्लावर में तो वहां से वहां झड़ गया, ये दूसरे फ्लावर से आ रहा है तो पॉलिनेशन से इंसेक्ट लेके आया। अब वो फीमेल और यहाँ पर रिप्रोडक्टिव सिस्टम में क्या डाल देगा, वो पॉलन ग्रेन जो कि मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है वो डाल देगा। फिर ये एक्सटेंड करेगा अपनी लंबी सी ट्यूब, उसके थ्रू ये पॉलन ट्यूब अपनी रास्ता बना रहा है, ये ट्यूब एक रास्ता है, होता हुआ यहाँ अंदर आएगा। ये फीमेल सेल्स हैं, इसके साथ जैसे ये अभी तो ये फीमेल सेल है, ये मेल सेल है, अलग अलग है, पॉलन ग्रेन और ओव्यूल्स फीमेल सेल हो गए, female cells are cells are ovules. जैसे ही दोनों मिलेंगे तो फर्टिलाइज्ड ओव्यूल बन जाएगा, यानी कि जाइगोट बन जाएगा। ठीक है बेटा, फ्लास्क शेप स्ट्रक्चर सारा मैम बता के आई है। ठीक है, पिस्टल, पिस्टल क्या है, स्टिग्मा, ये सारा मैम ने स्ट्रक्चर है, मैम ने समझा दिया। अच्छा, फ्लावर दो तरीके के, अगर दोनों में पिस्टल और स्टेमन एक साथ है तो वो है आपके bisexual, both genders are there, यानी both sex are there, both genders in one flower. Unisexual मतलब एनी वन, कोई भी एक, ठीक है, या तो आपका पिस्टल या आपका स्टिग्मा। ठीक है बच्चा, यही आ गया यूनिसेक्सुअल, यानी कि एक फीमेल एक मेल, यहाँ से पॉलिनेशन अकर होगी। एग्जाम्पल्स बहुत क्रूशियल है, किस किस में होता है यूनिसेक्सुअल फ्लावर, मतलब आपको पपैया या तो पपाया में एक ही तरीके का मिलेगा, या तो फीमेल मिलेगा या मेल मिलेगा। वाटरमेलन, कॉर्न और कुकम्बर आप ऐसे याद रख सकते हैं, जो गर्मी में आपकी गर्मी भगाने के लिए आते हैं, आपके कुकम्बर, आपके खीरे, आपका वाटरमेलन, आपका पपाया। ठीक है बच्चा, ऐसे याद रख सकते हो। फिर आपका है बाइसेक्सुअल फ्लावर, बाइसेक्सुअल जो दोनों एक ही में मिलते हैं, जैसे कि हिबिस्कस, एक तो आप पता चल गया आपको, ठीक है बच्चा, एक आपका हो गया हिबिस्कस। ठीक है बच्चा, बाइसेक्सुअली मैम आपको सारा समझा के आई है। अच्छा हाँ जी, फिर उसके बाद फंक्शन, फंक्शन क्या है, फ्रूट में कन्वर्ट होता है, राइट बेटा। The function of a flower is to make male and female gametes, है ना, और टू इंश्योर फर्टिलाइजेशन। ठीक है बच्चा, क्या हो रहा है उस फ्लावर के अंदर ही तो दोनों ऑर्गन है, दोनों गैमीट्स वही तो है, वही तो फ्यूज होके जाइगोट बन रहा है। Male gamete is your pollen grain and your female gamete is your ovules. कहाँ पर ओव्यूल्स मिलेंगे? ओवरी में। और पोलन ग्रेन भी कहाँ से जाते हैं? स्टिग्मा के मुंह पे गिरते हैं, स्टाइल से होते हुए ओवरी में चले जाते हैं, वहां ओव्यूल को फर्टिलाइज कर देते हैं, फिर हम उसे जाइगोट कह देते हैं। ऑलराइट, चले फिर आगे। During sexual reproduction male and female gametes fuse, ये मैम हमें बता चुकी है कई बार, हमारी मैम ने हमें पहले ही बता दिया, यामिनी मैम ने। थैंक यू सो मच, जो भी बच्चे नीचे कहते हैं ma'am you are very cute, thank you so much.
अच्छा जी, the transfer of pollen grains from anther to stamen to stigma बता दिया मैम ने, कहाँ डलता है? सबसे ऊपर स्टेमन में, स्टिग्मा आई मीन स्टिग्मा में, ठीक है। स्टे-, स्टिग्मा से कहाँ आता है आपके स्टाइल में, फिर ओवरी में, ये सारा मैम बता के आई है। अगर सेल्फ पॉलिनेशन अपने आप हो रहा हो, जो कि बाइसेक्सुअल फ्लावर में होता है क्योंकि दोनों एक साथ हैं, और किसी इंसेक्ट की हेल्प से हो रहा हो, यानी कि सेक्सुअल फ्लावर से, अलग डिफरेंट फ्लावर से, आई मीन यूनिसेक्सुअल फ्लावर से, क्योंकि उन्हीं में दोनों में अलग अलग वो है जेंडर्स हैं, तो क्रॉस पॉलिनेशन। ठीक है बच्चा, आगे चलते हैं। पॉलिनेशन कहाँ पर थे, कहाँ पर थे पोलन ग्रेन्स? पोलन ग्रेन्स है मेल गैमीट्स, वो थे एंथर के ऊपर। जब एंथर थोड़ा मैच्योर हो जाता है, ऊपर से मुंह खुल जाता है, तो हमारे मेल गैमीट्स क्या होते हैं, हमारे मेल गैमीट्स वहां से निकल जाते हैं, ठीक है, यानी कि हमारे पोलन ग्रेन्स। ओके बेटा, चलो सेल्फ पॉलिनेशन बता दिया था मैम ने। सेल्फ पॉलिनेशन कहाँ होता है? बाइसेक्सुअल फ्लावर में। क्रॉस पॉलिनेशन यूनिसेक्सुअल फ्लावर में, क्योंकि वहां पर एक एक जेंडर है दोनों में। आगे चलते हैं, क्रॉस पॉलिनेशन समझा दिया किसके थ्रू होता है, इंसेक्ट्स के थ्रू। इन्हें हम एजेंट्स कहते हैं, यानी कि जैसे कि बीज, एग्जाम्पल बीज, इंसेक्ट्स, ठीक है। ये क्या करती हैं, एक यूनिसेक्स फ्लावर से लेकर दूसरे यूनिसेक्स फ्लावर में डाल देती है, मीडिएटेड बाय इंसेक्ट्स। अच्छा हाँ, विंड और वाटर के माध्यम से, क्योंकि हवा चली ऊपर, वो पतले पतले से एंथर है, उड़ गए, ठीक है। तो इन हाउ मतलब एजेंट्स कौन कौन से हैं आपके, जैसे बीज हो गई, इंसेक्ट्स हो गई, विंड वाटर्स हो गई, बर्ड्स हो गए, ठीक है बच्चा। इनमें चिपक के चले जाते हैं बर्ड्स एनिमल्स में। अब एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन ये रहे, ठीक है, देख, देख लेना आप सारे, मैम ने बता दिया। फोटोज आप आराम से देख सकते हो, जैसे बी है आपका, बर्ड है आपका, तितलियां, हाँ आपकी तितलियां, बटरफ्लाईज, मेरे बटर कप्स थे ना आप। You're my honey bun, sugar plum, hum plum pumpkin. You're my sweetie pies. You are all my cuppy cakes, gumdrops, snickups, snickups. You're, you're the apple of my eyes. And I love you so that I want you to know that I'll always be right here. And I want to sing a song for you because you all are so dear. आज मैम ने पूरा कर दिया, ठीक है, चले। हाँ जी, फर्टिलाइजेशन पूरा प्रोसेस मैम समझा के आई है, कहाँ पे डलता है, स्टाइल से होते हुए आपके ओवरी में जाके जाइगोट बना देता है, ठीक है बेटा, ठीक है। ये सारा जो मैम समझा के आई है वही लिखा है और कुछ एक्स्ट्रा नहीं लिखा मैम ने, पहले ही सारा समझा दिया, या आप पढ़ सकते हैं पॉज करके वीडियो को, ठीक है बेटा।
और वो जो जाइगोट होता है वही तो एम्ब्रायो होता है, वही न्यू प्लांट, न्यू प्लांट में फॉर्म करता है, ठीक है बच्चा। फ्रूट और सीड फॉर्मेशन। अब फर्टिलाइजेशन के बाद क्या हुआ, जो ओवरी है यानी आपकी जाइगोट जो है वो क्या करेगा, ग्रो करेगा फ्रूट में और उसमें फिर से फ्रूट में, ठीक है, ओव्यूल डेवलप होगा, बीच में सीड्स होती है ना। The outer part of the flower, पता है हमें पेटल होते हैं, सेपल होते हैं बाहर उसके, ठीक है, स्टेमन होता है, वो क्या होते हैं, ड्राई हो जाते हैं और झड़ जाते हैं। जैसे ही फ्रूट उगता है तो प्लांट ड्राई होके झड़ जाता है, आई मीन, फ्लावर, आई, हाँ आपका फ्लावर ड्राई होके झड़ जाता है, ठीक है बेटा, ठीक है। जाइगोट के बारे में मैम ने सारा बता दिया था, ठीक है। The process by which the seeds are scattered to different places by different agent, उसको हम क्या कहते हैं, सीड डिस्पर्सल। जैसे आपका पोस्टमैन होता है, चिट्ठियां एक जगह से लेके डिफरेंट डिफरेंट जगह क्या करता है, दे देता है, डिस्पर्स कर देता है, बांट देता है। इसको क्या कहते हैं, बांटना, ठीक है, डिस्पर्सल यानी कि प्रोसेस, वो प्रोसेस जिसमें सीड एक जगह से कई दूसरी दूसरी जगहों पर बांट दी जाए, डाल दी जाए, किस किस एजेंट के थ्रू, आपके विंड, वाटर, बर्ड्स, एनिमल्स, ठीक है, बीज, इन सब के द्वारा वो हो गया सीड डिस्पर्सल। देखो ना, सीड्स इस तरीके से, अब वो आपके सीड से न्यू प्लांट, आपका न्यू फ्रूट बनता है, ठीक है बेटा। ये देख लीजिए, ये मैंने आपको दिखा रखी है सीड ऑफ ड्रमस्टिक, वो सांभर में खाते हो, वो लंबी लंबी रेड रेड से कलर, ग्रीन ग्रीन कलर की होती है, जैसे आई एम श्योर आप लोग तो फेंक ही देते होंगे, ड्रमस्टिक, ठीक है। फिर ये है आपके मेपल, मेपल सिरप आती है, मीठी सिरप, शुगर की रिप्लेसमेंट होती है, कश्मीर में है मेपल सिरप, या बाहर फिर आपके ब्रिटेन में जाकर यहाँ पर मिलती है, तो वो ठीक है। ये है आपका सनफ्लावर का इस तरीके का एक फ्रूट होता है, गूगल करेगा आपको दिखेगा, ठीक है। ये आंख का पत्ता होता है, मम्मा से पूछेगा आंख का पत्ता, वो इस तरीके का होता है, ठीक है। एजेंट्स बता दिए मैम ने, wind, water, animal, birds, humans, ma'am agents बता चुकी है। दोबारा से हम घूम के लूप पर आ गए। कहाँ से शुरू करा था, एक प्लांट हमने शुरू में, एक सीड हमने बोया था, फाइनली अब हमें समझ आ गया वो यहाँ से यहाँ आता है कैसे, पूरा प्रोसेस हम समझ गए, जर्मिनेशन ऑफ सीड, ठीक है बेटा। क्या होता है, सीड में एम्ब्रायो होता है, ठीक है। Resting state which begin to grow under favourable, resting state मतलब होता तो है पर वो मतलब हमेशा से होता है, पर वो अपनी एक स्टेट में होता है, ग्रो नहीं हो रहा होता। रेस्टिंग स्टेट मतलब स्थिर होता है, स्थिर होता है। जैसे ही उसको फेवरेबल कोई कंडीशन मिलती है वो फौरन ग्रो करना शुरू कर देता है, ठीक है बेटा। और it is the growth of the plant. कहाँ से प्लांट ग्रो हो रहा था? सीड से, ठीक है। व्हेन सीड जर्मिनेट्स तो क्या होता है, जो बाहर का कोट होता है वो स्प्लिट कर देता है। जैसे हम देख रहे थे पिक्चर में, देखो बाहर हमने सीड डाली थी, यहाँ से छोट कोट हट रहा है, कुछ आ रही है प्रोट्रूशन बाहर, फिर पूरा कोट हट गया, सब चीज की जर्मिनेशन होने लगी। और आप देखते हो ना कि सीड तो इतना सब हुआ था, इतना बड़ा प्लांट, इतना बड़ा ट्री बन जाता है, वो कोट हट जाता है और उसके अंदर से सब कुछ जर्मिनेट होने लगता है। पहले आपका नीचे रूट सिस्टम बनता है, फिर उसके बाद थोड़े दिन बाद शूट सिस्टम बनने लगता है और उसके बाद दोनों एलोंगेट होते रहते हैं। रूट सिस्टम और नीचे फैलता चला जाता है आपके सॉइल्स की लेयर में, ठीक है। The seedling grow faster and ultimately forms a new plant. Seedling से क्या बन रहा है आपका? न्यू प्लांट बन जाता है। ये हम कई बार देख लिया हमने यहाँ पर, ठीक है बेटा। ये साइकिल कंटिन्यू करती है, बताया था शुरू में मैम जो बता के आई थी। मैम ने क्या करा, पूरा चैप्टर ना ऐसे सर्कल कर दिया, जहां से शुरू करोगे वहीं पहुंचोगे। समझ आ गया? अब समझ आ गया कैसे एक से हम ऑफस्प्रिंग बना रहे थे, एक सीड को जर्मिनेट करके, या डॉटर प्लांट बना रहे थे, बेबी प्लांट बना रहे थे, ठीक है बच्चा। तो इसी के साथ हम इस चैप्टर के समापन में आ गए हैं, समाप्त कर दिया, खत्म कर लिया हमने ये चैप्टर। नेक्स्ट चैप्टर आपके फॉरेस्ट के लिए जो हमारी लाइफलाइन है, क्योंकि सीक्वेंस में पढ़ रहे हैं, यहाँ तक पहुंचे हैं। अब जब प्लांट फाइनली हमारे रिप्रोड्यूस कर गए हैं, लास्ट में हमने क्या पढ़ा है? Cycle continues to produce more offspring. शुरू में मैम क्या बता रही थी? वन प्लांट से बना मैनी, तो आपका गार्डन, और गार्डन मैनी तो क्या बना? फॉरेस्ट। तो हमें इसके बाद क्या पढ़ना चाहिए सीक्वेंस के हिसाब से? फॉरेस्ट। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में फॉरेस्ट के साथ। अगर मन हो तो थोड़ा सा ओवरव्यू ले आइएगा, वरना कोई टेंशन नहीं है, मैम तो हर क्लास ओवरव्यू के साथ स्टार्ट ही करती हैं। और कोई भी कमेंट्स हो, इंटरैक्टिव कमेंट्स, सबसे पहले जाते हो मुझे बाय लिख के जाइएगा, ठीक है मैम। और उसके बाद डाउट्स कमेंट सेक्शन में, पिछले चैप्टर्स के भी कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में। See you all in the next class forest. Thank you so much kids, bye. Thank you तो मैं मैम ऐसे कहेंगी ना, thank you, thank you, bye.